जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की छोटे सिद्धू को लेकर बड़ी अपडेट सामने आ रही है। sidhu moosewala जी का वो आखिरी निशानी जो हमेशा वो अपने गले से लगाकर रखा करते थे, दिल से लगाकर रखा करते थे। कभी भी वो गाने की शूटिंग पर जाते थे या नया गाना रिलीज होता था या कोई शुभ कार्य होता था उनकी लाइफ में, तो वो अपने गले से लगाकर उस लॉकेट को अवश्य रखा करते थे। खास तौर पे जब किसी इंटरव्यू पे जाते थे या लाइव इवेंट किया करते थे, खास तौर पे तब। अब उस आखिरी निशानी को sidhu moosewala जी के फेवरेट लॉकेट को जो है उसे लेकर एक निर्णय लिया गया है, ऐसा निर्णय जिसे सुनकर आपको बेहद खुशी होने वाली है। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि निक्का शुभदीप आ चुका है इस दुनिया में और बड़े ही मुश्किलों के साथ जो है हवेली में प्रवेश भी किया गया। हालांकि निक्के सिद्धू के आने की खुशी में जो है जश्न मनाया गया, होली मनाई गई, दिवाली मनाई गई, प्रत्येक चीज की गई जो दो साल से नहीं की गई थी हवेली के अंदर। आज निक्का शुभदीप जो है छोटा सिद्धू जो है हवेली में आ चुका है और डेढ़ महीने का वक्त जो है सिद्धू के माता-पिता ने भी मांगा है सिद्धू के फैंस से, क्योंकि वो बेताब हैं, बेकरार हैं छोटे सिद्धू की एक झलक पाने के लिए। लेकिन आपको अभी वो झलक जो है नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि सिद्धू के पेरेंट्स ने साफ तौर पे ये निर्णय लिया है कि डेढ़ महीने तक कम से कम जो है वो अभी दूरी बनाकर रखेंगे और सिक्योरिटी रीजन की वजह से जो है ये लिया गया है निर्णय। साथ ही आपको बता दें, इसके साथ ही एक अपडेट जो है सामने आई है छोटे सिद्धू को लेकर। sidhu moosewala जी का वो फेवरेट लॉकेट जो हमेशा वो अपने गले से लगा कर रखा करते थे, अपने सीने से लगा कर रखा करते थे, अपने दादी से बेहद जो है उन्हें मोहब्बत थी। आपको बता दें उस लॉकेट में अपनी दादी को जो है बसा कर रखते थे वो। आगे आपको तस्वीर देखने को मिलेगी जो अपने आप में बेहद प्यारी तस्वीर है sidhu moosewala जी के। उस लॉकेट को लेकर जो है निर्णय लिया गया है कि इस लॉकेट को अब छोटे सिद्धू को पहनाया जाएगा। जी हाँ, और फैंस के बीच ही इस लॉकेट को जो है पहनाया जाएगा छोटे सिद्धू को। और सिद्धू के पिताजी ने तो साफ तौर पे balkaur singh ने ये भी कहा था कि छोटे सिद्धू को जिस प्रकार से मेरा बड़ा सिद्धू था, बड़ा बेटा था, उसी प्रकार से मैं बनाने की कोशिश करूंगा और उसके ही नक्शे कदम पर जो है चलवाने की कोशिश करूंगा। मैं चाहता हूं कि उसी की तरह जो है ये भी बने, लेकिन वो तो वक्त बताएगा। फिलहाल के लिए आपको बता दें जो डिसीजन लिया है इस लॉकेट को लेकर, जो सूत्रों के हवाले से खबर सामने आई है वो मामले वो हमने आपसे साझा किया है। बहुत जल्द फैंस के बीच जो है सिद्धू के पेरेंट्स इस लॉकेट को जो है छोटे सिद्धू को पहनाने वाले हैं। वेल, आपकी क्या राय है इस बारे में? क्या इस लॉकेट को जो sidhu moosewala जी ने पहना हुआ है, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, क्या इस लॉकेट को छोटे सिद्धू को, छोटे शुभदीप को पहनाना चाहिए या नहीं? जो भी आपकी राय है जरूर कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में दोस्तों। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हर लेटेस्ट अपडेट के लिए। धन्यवाद।